जब भी मुझे cake खाने का मन होता है ना तो मैं आटे का ही cake बनाती हूँ। जो मैदा है ना उसको अवॉइड करती हूँ। आटे का cake का टेक्सचर एक तो अच्छा आता है और टेस्ट तो होता ही बहुत अच्छा है और हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। और मेजरमेंट भी थोड़ा उन्नीस बीस हो गया ना तो कोई इशू नहीं है, तब भी अच्छा ही बनता है। रोटी बनाने वाला आटा मैंने डेढ़ कप लिया था और ये जो मिल्क पाउडर है वो करीब वन थर्ड या आधा आप ले सकते हैं। और ये baking powder, baking soda, baking powder मैंने एक टीस्पून लिया है, बेकिंग सोडा हाफ़ टी स्पून लिया। ये सबको मिला के छान के और मिक्स कर लिया है मैंने। अब एक दूसरे बोल में जिसमें हम बैटर को मिक्स कर सकें तो उसमें हमने बटर ले लिया है, टू टेबल स्पून के करीब लिया है, थोड़ा कम ज़्यादा होगा कोई इशू नहीं है। और ये जो ताज़ी मलाई होती है जो दूध के ऊपर जमती है वो मैंने करीब आधा बोल के आसपास लिया था। और पिसी हुई चीनी, पिसी हुई चीनी जैसे एक कप डेढ़ कप लिया मैंने आटा, तो उसमें थ्री फोर्थ कप मैंने पिसी चीनी ली। वैसे आप टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ों का एक स्मूथ बैटर बनाना है। आपको यदि मिल्क की रिक्वायरमेंट लग रही है तो उसको मिला के और बढ़िया से बीट कर लीजिए और फिर हम इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिलाएंगे। तो बस आप इसको बीट करते जाइए और जो आटे का मिक्सचर है वो मिलाते जाइए और बीट करते जाइए। और यदि रिक्वायरमेंट हो तो मिल्क भी डाल सकते हैं रूम टेम्परेचर वाला। ये जो सिंपल सा cake है ना, ये गर्मा गर्म cake मुझे चाय के साथ बहुत पसंद है और ये मेरे घर में बनता है और उसी दिन सारा फिनिश हो जाता है, इतना सबको पसंद है। कुछ चीज़ें होती हैं जिसमें ज़्यादा वेरिएशन करना मुझे पसंद नहीं होता, ये cake उन्हीं में से है, बिल्कुल सादा सिंपल सा। इसमें मैंने वेनिला एसेंस डाला है और बस इसी का ही टेस्ट उसमें हल्का सा अच्छा लगता है। तो देखिए सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। अब इसमें थोड़े से चॉप्ड नट्स डाल देते हैं, वो भी चॉइस के ऊपर है, थोड़ा सा डालेंगे तो अच्छा लगेगा। और इसको ये जो टिन है इसमें मैंने बटर पेपर लगा के रखा था और इसमें सारा बैटर शिफ्ट कर देंगे। तब तक मैंने एक कढ़ाई प्री हीट होने के लिए रख दी थी ताकि ये मिक्सचर जब तक हम रेडी कर रहे हैं वहाँ पे कढ़ाई जो है अच्छे से गर्म हो जाएगी। अब देखिए ऊपर से भी थोड़ा सा नट्स डाल देंगे और इसको रख देंगे उस कढ़ाई में बेक होने के लिए। तो ये देखिए बढ़िया से गर्म हो गई है, तो इसमें रख देते हैं और इसके बाद फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और कम से कम 45 मिनट्स लगेंगे बेक होने के लिए। और आप एक बार टूथपिक से चेक भी कर सकते हैं। तो देखिए क्लीन टूथपिक आ रही है, इसका मतलब ये रेडी हो गया है। तो पहले इसको थोड़ा ठंडा होने दीजिए और फिर कट करिए। तो देखिए कितना बढ़िया टेक्सचर आया ना, बिल्कुल दाने दाने खिले हुए हैं इसके। और इस तरह से आप एक बार cake ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसी तरह की और रेसिपीज़ के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और फेसबुक पेज से देख रहे हैं तो उसको फॉलो कर लीजिए।